हमारे चारों ओर के परिवेश में हम देखते हैं कि जीव जंतु, पेड़ पौधे, मनुष्य, इन सभी के बीच एक इंटरकनेक्शन होता है, एक अंतर संबंध होता है और यही सारे मिलकर के पर्यावरण का निर्माण करते हैं। या हम कहें कि पर्यावरण के अंतर्गत आर्थिक, भौतिक, रासायनिक, सामाजिक, जैविक जितने भी घटक होते हैं, इन सब का समावेश होता है। पर्यावरण एक व्यापक शब्द होता है। इसमें उन सभी भौतिक, रासायनिक, जैविक, सामाजिक जितने भी कारक होते हैं, ये किसी न किसी प्रकार से मनुष्य को, जीव जंतुओं को और पेड़ पौधों को प्रभावित करते हैं। और इनसे बना हुआ जो परिधन आवरण शब्द हम कहते हैं पर्यावरण, तो ये सराउंडिंग से रिलेटेड होता है, यानी हमारे आसपास का जो परिवेश है, तो ये कहलाता है पर्यावरण। पर्यावरण अध्ययन विज्ञान की ही ऐसी शाखा है जिसमें हम वातावरण में होने वाले जितने भी परिवर्तन हैं उनका अध्ययन करते हैं। अब इस वातावरण में क्या-क्या है? तो वातावरण में जल है, वायु है, मृदा है, सूर्य की रोशनी है, बादल है, आकाश है, इन सभी का अध्ययन हम पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत करते हैं। पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति एनवायरन नाम के ग्रीक शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है सराउंडिंग या हमारे आसपास का वातावरण, हमारे आसपास का परिवेश। पर्यावरण को यदि हम अध्ययन करते हैं तो पर्यावरण के अंतर्गत तीन घटक होते हैं, जैविक, अजैविक और ऊर्जा घटक। जैविक घटक यानी बायोटिक कंपोनेंट, अजैविक घटक यानी एबायोटिक कंपोनेंट और जो ऊर्जा घटक है यानी एनर्जी कंपोनेंट। तो जो जैविक घटक होते हैं इसके अंतर्गत सभी जीवित जीव, चाहे वो पौधे हों, जंतु हों, मनुष्य हों, इन सभी घटकों से मिलकर के जैविक घटक होता है। अजैविक घटक के अंतर्गत हमारे चारों ओर स्थल मंडल है, जल मंडल है, वायुमंडल है, इन सब का समावेश होता है। ऊर्जा घटक के अंतर्गत हमारे आसपास जितने भी चक्र होते हैं, ऊर्जा से संबंधित जितने भी चक्र हैं, चाहे वो रासायनिक ऊर्जा चक्र हो, ताप रासायनिक चक्र हो, जल विद्युत ऊर्जा हो, नाभिकीय ऊर्जा हो, सौर ऊर्जा हो, इन सब का समावेश इसके अंतर्गत होता है। जितने भी ऊर्जा से संबंधित चक्र हैं वो इसके अंतर्गत अध्ययन किए जाते हैं। ये जो अध्याय है ये पर्यावरणीय रसायन है।
पर्यावरणीय रसायन के अंतर्गत हम विभिन्न प्रकार के जो घटनाएँ होती हैं हमारे आसपास, जो चिंताजनक भी है और जिसका निवारण भी कर सकते हैं, और बहुत सारे इसके अंतर्गत केमिकल रिएक्शंस होते हैं, इस वजह से इसे हमारे इस अध्याय में शामिल किया गया है ताकि पर्यावरण में होने वाली जितनी भी दुष्प्रभाव हैं, कुछ घटकों के कारण होने वाले दुष्प्रभाव हैं, इनका प्रभाव मनुष्य पर, जीव जंतुओं पर, पेड़ पौधों पर पड़ रहा है। तो इस वजह से पर्यावरणीय रसायन में हम बहुत सारे ऐसे केमिकल रिएक्शंस के बारे में पढ़ेंगे जो अपने आप भी होती हैं, कई बार कुछ कारणों से भी होती हैं, जो मानव जनित भी होती हैं, कुछ प्राकृतिक भी होती हैं। तो इन सभी घटनाओं को हम कैसे कम कर सकते हैं, कैसे हम इस प्रकार के प्रदूषण को निवारण कर सकते हैं, इन सभी घटनाओं के बारे में हम इस पाठ में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं पर्यावरणीय प्रदूषण शब्द का क्या अर्थ है। पर्यावरणीय प्रदूषण का अर्थ है जितने भी अवांछनीय परिवर्तन, यानी हमारे आसपास बहुत सारी ऐसी घटनाएँ होती हैं जो अवांछनीय होती हैं और इन अवांछनीय परिवर्तनों का वातावरण पर प्रभाव पड़ता है और ये वातावरण प्रभावित होता है तो उससे वनस्पति, जीव जंतु, मनुष्य सभी प्रभावित होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि पर्यावरणीय प्रदूषण अवांछनीय परिवर्तनों का पर वातावरण पर पड़ने वाला वह प्रभाव होता है जिसकी वजह से मनुष्य, जीव जंतु, पेड़ पौधे इन सभी पर हानिकारक प्रभाव पड़ता है। प्रदूषण वायु, जल, मृदा इन सब में होने वाला भौतिक, रासायनिक और जैविक गुणों का एक अवांछनीय परिवर्तन कहा जा सकता है, जिसका मनुष्य पर और उसके साथ-साथ जो आसपास जीव जंतु हैं, वनस्पति हैं, सभी को किसी न किसी रूप में ये अवांछनीय परिवर्तन प्रभावित करते ही हैं। यदि हमारे आसपास किसी भी प्रकार का प्रदूषण होता है तो उससे मनुष्य के साथ-साथ जितने भी जीवित घटक हैं, चाहे वो पेड़ पौधे हों, चाहे वो जंतु हों, सभी प्रभावित होते हैं। अब इस प्रदूषण को फैलाने वाले जो कारक होते हैं, जिनकी वजह से प्रदूषण होता है, उसे हम कहते हैं प्रदूषक। तो प्रदूषक के अंतर्गत हम देखते हैं बहुत सारी गैसेस भी हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, नाइट्रिक ऑक्साइड है। तो कई सारी ऐसे प्रकृति में उपलब्ध जो गैसें होती है जिसकी मात्रा यदि अनुपात से अधिक होता है तो फिर वो प्रदूषण का कारण बन जाती है। तो वायु में बहुत सारी ऐसे गैसेस हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड हो, ओजोन है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, ऐसे बहुत सारी गैसेस होती हैं जो कि वायु में उपस्थित होते हैं। कभी-कभी हम देखते हैं या प्रायः आजकल ये देखा जा रहा है कि बहुत सारे मानवीय क्रियाकलाप या हमारे जो भी हम दैनिक जीवन में उपयोग कर रहे हैं जितनी भी वस्तुओं का, कहीं ना कहीं इस तरह के प्रदूषक गैस उसमें से निकल रही है, जो वातावरण में इन गैसों की मात्रा को लगातार बढ़ा रहे हैं। जब वातावरण में इस तरह की गैसें लगातार बढ़ती हैं तो निश्चित रूप से यहाँ पर वायु प्रदूषण होगा ही। तो यहाँ पर हमने ये देखा कि बहुत सारे ऐसी क्रियाएं हैं, मानवीय क्रियाएं, जिनकी वजह से प्रदूषण फैलता है। अब हम जानेंगे कि कुछ ऐसे भी पदार्थ होते हैं जो वातावरण में उपस्थित नहीं हैं। जैसा हमने देखा कि कुछ गैसेस वातावरण में हैं, उनकी वजह से प्रदूषण हो रहा है यदि उनकी मात्रा बढ़ती जा रही है तो। लेकिन कभी-कभी हम देख रहे हैं कि कुछ ऐसे भी पदार्थ होते हैं जो वातावरण में उपस्थित नहीं हैं, लेकिन कई बार बहुत सारी ऐसी रासायनिक घटनाएं होती हैं, रासायनिक क्रियाएं होती हैं जो कि इस प्रकार की गैसों को उत्पन्न करती हैं या इस प्रकार की गैसें मुक्त होती हैं और प्रदूषण का जन्म होता है। तो इस तरह के जो पदार्थ होते हैं जो पहले से वातावरण में नहीं हैं, लेकिन कुछ रासायनिक घटनाओं, रासायनिक क्रियाओं के कारण उत्पन्न होते हैं, उसे हम कहते हैं संदूषक या कॉन्टामिनेंट्स। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ये कॉन्टामिनेंट्स जो शब्द है उसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आप सभी भोपाल गैस कांड के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं। भोपाल गैस कांड में एक गैस निकली थी जो कि यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री से निकली थी और इस गैस का नाम था एम आई सी, शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं मेथिल आइसोसाइनाइड। मेथिल आइसोसाइनाइड जो है ये बहुत ही जहरीली गैस थी। इस गैस के कारण आज भी भोपाल के आसपास एवं भोपाल में बहुत सारी बीमारियां या बहुत सारे जो रोग है वो दिखाई देते हैं या जिसका दूरगामी परिणाम भी बहुत देखने को मिला। तो ये एक विश्व स्तर पर हुई एक आपदा कह सकते हैं इसको, जो ये एम आई सी है। तो ये पहले से उपलब्ध नहीं थी वायु में, पहले से नहीं थी, लेकिन चूँकि इस गैस का, इस गैस की व्युत्पत्ति जो है वो यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में किसी कारण से हुई और इसकी वजह से बहुत सारा एरिया जो है, बहुत सारा भोपाल के आसपास का जो क्षेत्र है वो प्रभावित हुआ और इसके द्वारा बहुत सारी बीमारियां भी हुई और आने वाली पीढ़ी, कई पीढ़ी तक ये बीमारियों का प्रवाह जो है वो चलता रहा। तो इतना हानिकारक प्रभाव जो है वो इस एम आई सी का देखने को मिला।
अब हम देखेंगे कि कुछ ऐसे भी प्रदूषक होते हैं जो अपने आप अपघटित हो सकते हैं, अपने आप इनका निम्नीकरण हो सकता है, जो कि बायोडिग्रेडेबल होते हैं। जैसे जो सब्जियां हैं, फल हैं, उनके कई छिलके वगैरह हम फेंक देते हैं, या हम कहें कि उनके जो वेस्ट है फलों सब्जियों के, उनको हम प्राकृतिक किसी भी विधि से निम्नीकृत कर सकते हैं, यानी बायोडिग्रेड कर सकते हैं। लेकिन वहीं कुछ ऐसे भी पदार्थ होते हैं जो कि नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, अजैव निम्नीकृत होते हैं। इसमें हम देखते हैं कि ये बहुत धीरे-धीरे निम्नीकृत होते हैं या कभी-कभी ये कई वर्षों तक ऐसे ही पड़े रहते हैं और इसका निम्नीकरण नहीं हो पाता है। तो इसको हम जैव अनिम्नीकृत पदार्थ भी कहते हैं, या इस तरह के प्रदूषक जो है वो जैव अनिम्नीकृत प्रदूषक कहे जाते हैं। इसके अंतर्गत हम देखते हैं प्लास्टिक है, डीडीटी है। डीडीटी जिसका पूरा नाम है डाइक्लोरो डाइफेनाइल ट्राइक्लोरोएथेन। तो ये जो डीडीटी है ये भी बहुत अधिक प्रदूषण को फैलाते हैं और जल्दी से ये बायोडिग्रेडेबल भी नहीं होते हैं। प्लास्टिक जैसे प्लास्टिक से बने हुए पदार्थ या प्लास्टिक, ये भी एक अजैव निम्नीकृत पदार्थ होते हैं। बहुत सारी भारी धातुएं जिनका आसानी से अपघटन नहीं होता है। बहुत सारे नाभिकीय अभिक्रियाएं होती हैं, उसके अंतर्गत नाभिकीय जो अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं उनका भी आसानी से अपघटन नहीं होता है। तो ये सारे जो प्रदूषक हैं वो अजैव निम्नीकृत श्रेणी में आते हैं। कभी-कभी हम देखते हैं कि कुछ ऐसे भी प्रदूषक होते हैं, यदि ये पर्यावरण में एक बार फैल जाते हैं तो इन्हें हटाना, इन्हें अलग करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, या हम किसी भी प्राकृतिक विधि से आसानी से इसको निम्नीकृत नहीं कर पाते हैं और ये आने वाली पीढ़ी के लिए, आने वाले समय के लिए पूरे परिवेश को बहुत अधिक प्रदूषित कर देते हैं। तो पर्यावरणीय जो प्रदूषण होता है या पर्यावरणीय प्रदूषण में जो प्रदूषक है वो अलग-अलग स्रोत से उत्पन्न हो सकते हैं, जैसे कि वायु या जल या मनुष्य द्वारा या मृदा में गाड़ने से भी इस प्रकार के प्रदूषण फैलते हैं। तो प्रदूषण फैलाने के लिए बहुत सारे माध्यम होते हैं। तो इसको हमने देखा कि वायु से, जल से या मानवीय क्रियाकलाप से, मृदा में किसी भी तरह से ये उत्पन्न हो सकते हैं। तो प्रदूषक जो है वो ठोस भी हो सकते हैं, द्रव भी हो सकते हैं और कुछ गैसीय पदार्थ भी हो सकते हैं। तो कभी-कभी हम देखते हैं कि इस प्रकार के जो प्रदूषक हैं वो कुछ प्राकृतिक घटनाओं में भी उत्पन्न होते हैं।
तो यहाँ पर हम कुछ प्रदूषकों के बारे में जानेंगे। जैसे प्रदूषक यदि मान लीजिए गैसियस है तो किस प्रकार के गैस जो है प्रदूषक की तरह कार्य करते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, nitric oxide, nitrogen dioxide, methane, ozone, ये सब जो हैं वो प्रदूषक गैसेस होती हैं। इसी प्रकार कुछ जो धातुएँ होती हैं या उनके यौगिक, तो इन धातुओं में लेड है, मरकरी है, जिंक है, कैडमियम है, आर्सेनिक है, तो ये कुछ धातुएँ हैं या इन्हीं धातुओं के कुछ यौगिक भी होते हैं जो कि प्रदूषक की तरह कार्य करते हैं। साथ ही हमने देखा कि बहुत सारी नाभिकीय घटनाएँ होती हैं, इन नाभिकीय घटनाओं से बहुत सारे नाभिकीय प्रदूषक भी उत्पन्न होते हैं। इसी प्रकार हमारे आसपास वातावरण में धुआँ है, धुएँ के अंदर कार्बन पार्टिकल्स होते हैं, कोहरा है उसके अंदर भी बहुत सारे छोटे-छोटे ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो कि वायु में निक्षेपित रहते हैं, वायु में फैले होते हैं और इस वजह से भी बहुत प्रदूषण फैलता है। हमारे परिवेश में धूल की मात्रा भी लगातार बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पर हमने देखा कि प्रदूषक को हम अगर अवस्था के आधार पर देखें तो ये आवश्यक नहीं है कि वो गैस ही होगा या ठोस ही होगा। प्रदूषक सभी प्रकार की प्रावस्था में फैले हुए हैं, चाहे वो द्रव अवस्था हो, चाहे गैस अवस्था हो, चाहे ठोस अवस्था हो। तो प्रदूषक को हम किसी भी प्रकार से किसी भी अवस्था में समझ सकते हैं। प्रदूषण के स्रोत क्या-क्या होते हैं, यानी जहाँ से प्रदूषण उत्पन्न होता है, सोर्स। सोर्स ऑफ पॉल्यूशन का अर्थ होता है कि कहाँ से प्रदूषण फैला है या कहाँ से प्रदूषण उत्पन्न हो रहा है। ये जो उद्गम क्षेत्र है, जैसे अगर वाहन से धुआँ निकल रहा है किसी ईंधन के जलने पर, तो इसका स्रोत हो गया वाहन। यहाँ पर हम देखते हैं कि इसको, इससे प्रभावित होने वाले यानी प्रदूषण से प्रभावित होने वाले कौन लोग होते हैं। प्रदूषण से प्रभावित होने वाले लोग होते हैं आसपास के जितने भी सजीव और निर्जीव, ये हो सकते हैं प्रदूषण के प्रभावी। तो क्योंकि निर्जीव भी प्रदूषण के प्रभावित क्षेत्र के अंतर्गत आएँगे। जैसे हम देखते हैं आगरा का जो ताजमहल है, इसमें भी लगातार लगातार हम देख रहे हैं कि परत जमती जा रही है। ये अम्ल वर्षा के कारण होती है। आगे हम देखेंगे अम्ल वर्षा को बहुत डिटेल में। चूँकि यह एक निर्जीव घटक है, वह भी प्रभावित हो रहा है प्रदूषण से, तो हम कह सकते हैं कि ग्राही में निर्जीव भी हो सकते हैं और सजीव भी हो सकते हैं। यदि हम यहाँ पर एक उदाहरण लें, जैसे हमने देखा वाहन का उदाहरण कि वाहन से धुआँ निकल रहा है किसी ईंधन के जलने पर, तो उस धुएँ में सल्फर डाइऑक्साइड है, नाइट्रिक ऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, ये सारी गैसेस होती हैं। इसके ग्राही होते हैं मनुष्य। और यहाँ पर अगर ये NO2 है या SO2 है, ये वापस जल से क्रिया कर लेते हैं अम्ल वर्षा के रूप में यहाँ पे पृथ्वी में सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल के रूप में वापस आते हैं, जिससे निर्जीव जो घटक हमने देखा कि आगरा का ताजमहल या ऐसे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं जो इस प्रकार के अम्ल वर्षा से प्रभावित हो रहे हैं। तो यहाँ पर हम एक और शब्द के बारे में जानेंगे जिसको हम कहते हैं थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू, जिसको हम टी एल वी के नाम से जानते हैं या प्रवेश सीमा मान। इसका अर्थ होता है कि प्रदूषक की वह अधिकतम मात्रा जो कि ग्राही को प्रभावित नहीं करती है, जिसे हम टी एल वी के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ मात्रा देखेंगे टी एल वी का, टी एल वी के आधार पर पार्ट्स पर मिलियन में हम इसको देखेंगे, यानी पूरा जो कंसंट्रेशन है गैस का वो पीपीएम के आधार पर हम देखते हैं। तो जैसे प्रदूषक यदि सी ओ सी एल टू है तो इसकी पीपीएम में जो टी एल वी का मान है वो है 0.1। इसी प्रकार क्लोरीन है तो इसके पीपीएम के आधार पर जो मान है वो है 1 PPM. Sulphur dioxide, nitric oxide, nitrogen dioxide, इसमें जो पीपीएम के आधार पर मान है वो 5 पीपीएम। ऐसे ही कार्बन मोनोऑक्साइड है तो इसके लिए पीपीएम वैल्यू है टीएलवी के लिए ये 40 से 50 के रेंज में होती है। और CO2 जो है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है, इसमें 5000 ppm TLV का मान होता है। तो इस तरह से हमने देखा कि बहुत सारी ऐसे गैसेस होती हैं जिसकी अधिकतम सीमा, यानी जो भी प्रदूषक होती है उसकी अधिकतम सीमा की जो मात्रा होती है जो कि ग्राही को प्रभावित नहीं करती है, उस सीमा को हम कहते हैं थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू। अब हमने सोर्स के बारे में समझा, ग्राही के बारे में समझा, अब हम सिंक के बारे में जानेंगे। सिंक जो है वो ऐसे पदार्थ हो सकते हैं या ऐसे माध्यम होते हैं जो स्थायी प्रदूषकों के साथ क्रिया कर लेते हैं और ये सिंक कहलाने लगते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो H2SO4 बनता है तो H2SO4 जो बना मार्बल पत्थर पर जब क्रिया होती है या मार्बल पत्थर की दीवार यदि है तो वो यहाँ पर सिंक का कार्य करती है। जैसे हमने आगरा के ताजमहल का उदाहरण लिया जो कि संगमरमर से बना हुआ है, मार्बल है, और ये जो मार्बल की जो दीवार है वो यहाँ पर कार्य करती है सिंक की तरह, क्योंकि अगर ये H2SO4 बना है अम्ल वर्षा के दौरान तो ये मार्बल के साथ, यानी मार्बल में कैल्शियम कार्बोनेट है, तो कैल्शियम कार्बोनेट के साथ क्रिया करके ये बना लेता है कैल्शियम सल्फेट, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये इस तरह से रिएक्शन करते हैं, C A C O three plus H two S O four is equal to C A S O four plus C O two plus H two O. तो इस प्रकार से मार्बल में इस तरह की क्रिया हुई, तो ये जो मार्बल है वो यहाँ सिंक की तरह कार्य करता है। तो ये एक माध्यम होता है जो कि स्थायी प्रदूषकों के साथ क्रिया कर लेता है और प्रदूषण जो है वो फैलता है। तो यहाँ पर हम जानेंगे कि वायुमंडलीय जो कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं या बहुत सारे ऐसे घुलित, जल में घुलित जो गैसेस होते हैं उनके लिए जो महासागर है वो सिंक की तरह कार्य करता है। जैसे हम ये देखते हैं कि समुद्र या महासागर भी लगातार प्रदूषित होते जा रहे हैं, तो सारी जो गैसेस होती हैं और जितने भी जल में घुली बहुत सारी ऐसे प्रदूषक गैसेस होती हैं जो लगातार महासागर में फैलती जा रही हैं, तो ये यहाँ पर महासागर जो है वो इन गैसों के लिए सिंक की तरह कार्य करता है। वातावरणीय प्रदूषण, इसको समझने से पहले हमें वायुमंडल के बारे में या हमारे आसपास जो जैव मंडल है इसके बारे में जानना आवश्यक है। तो पृथ्वी के जो अलग-अलग भाग होते हैं वहाँ पर वातावरण में अगर हम देखें तो अलग-अलग सतह होती है और हर सतह की मोटाई, हर सतह का जो घनत्व होता है वो अलग-अलग होता है। पृथ्वी की ऐसी सतह जहाँ पर जीवन संभव है उसे हम जानते हैं ट्रोपोस्फियर या क्षोभ मंडल के नाम से। तो जहाँ पर जीवन है, जीवन संभव है, जहाँ पर पेड़ पौधे हैं, जीवित जीव हैं, ये पूरा जो भाग होता है ये ट्रोपोस्फियर के नाम से जाना जाता है। ऐसे ही बहुत सारे अलग-अलग पृथ्वी के क्षेत्र हैं जिसे हमें जानना बहुत आवश्यक है जब हम पर्यावरणीय प्रदूषण या वातावरणीय प्रदूषण के बारे में बात करते हैं। तो समुद्र की सतह से जो इसकी ऊंचाई होती है ट्रोपोस्फियर की, वो लगभग 10 किलोमीटर तक की होती है। इस 10 किलोमीटर तक का जो क्षेत्र होता है ये ट्रोपोस्फियर का होता है, यानी 0 से 10 किलोमीटर तक का क्षेत्र। यहाँ पर क्षोभ मंडल के ऊपर हम देख रहे हैं कि 10 से 50 जो किलोमीटर है पूरा, 10 से 50 किलोमीटर का जो क्षेत्र होता है ये कहलाता है समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फियर। इसी प्रकार स्ट्रेटोस्फियर के ऊपर जो सतह होती है इसे हम कहते हैं मीजोस्फियर और उसके ऊपर है थर्मोस्फियर। तो यहाँ पर हमने देखा कि बहुत सारे अलग-अलग पृथ्वी की सतह हैं अलग-अलग प्रकार से, तो इसे हम जानेंगे डिटेल में कि हर एक जो सतह होती है वो कहाँ से कहाँ तक होती है और इसमें कौन-कौन सी गैसें उपलब्ध होती हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फियर के बारे में। तो ये जो ट्रोपोस्फियर है, जैसा हमने देखा कि पृथ्वी की सतह से इसका जो भाग है वो 0 से 10 किलोमीटर तक का होता है और इस क्षेत्र में हम देखते हैं बहुत सारे गैसेस होती हैं जैसे कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जल या जलवाष्प। और यहाँ पर जो तापमान होता है यह तापमान होता है 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 56 डिग्री सेंटीग्रेड का। इसी प्रकार इसके ऊपर वाला जो क्षेत्र होता है जिसे हम कहते हैं स्ट्रेटोस्फियर या समताप मंडल, इस क्षेत्र में हम देख रहे हैं कि नाइट्रोजन, ओजोन, ऑक्सीजन, आयन्स के रूप में ऑक्सीजन आयन है, O two plus, O plus और एक क्रियाशील ऑक्सीजन जिसको हम नवजात ऑक्सीजन या बहुत ही एक्साइटेड ऑक्सीजन जो क्रियाशील होता है, ये इस लेयर में प्रेजेंट होता है। और इस लेयर की का जो तापमान होता है वो छप्पन डिग्री सेंटीग्रेड से माइनस टू डिग्री सेंटीग्रेड तक का होता है। इसके बाद हम देखते हैं मीजोस्फीयर, जिसे मध्य मंडल भी कहा जाता है। ये जो मध्य मंडल है मीजोस्फीयर है, मीजोस्फीयर में होता है nitrogen, O two plus ion, N O plus यानी नाइट्रोनियम आयन, ये सारे जो है मीजोस्फीयर के पार्ट होते हैं, घटक होते हैं। यहाँ पर जो क्षेत्र होता है मीजोस्फीयर का, ये क्षेत्र है 50 से 85 किलोमीटर तक का। तो मीजोस्फीयर में 50 से लेके 85 किलोमीटर का क्षेत्र होता है। और यहाँ पर जो टेम्परेचर है मीजोस्फीयर का, ये माइनस टू डिग्री सेंटीग्रेड से माइनस नाइन्टी टू डिग्री सेंटीग्रेड तक का होता है। और इसके बाद वाला जो क्षेत्र है जिसे हम थर्मोस्फीयर कहते हैं, इस थर्मोस्फीयर के अंतर्गत देखते हैं O2 है माने ऑक्सीजन आयन है, O plus है, नाइट्रोनियम आयन है, इलेक्ट्रॉन्स हैं। और इस क्षेत्र का जो टेम्परेचर है, ये टेम्परेचर होता है माइनस नाइन्टी टू डिग्री सेंटीग्रेड से 1200 डिग्री सेंटीग्रेड तक का। और ये जो क्षेत्र होता है ये 85 से 500 किलोमीटर तक का क्षेत्र होता है। इसके बाद थर्मोस्फीयर से ऊपर क्या है? थर्मोस्फीयर से ऊपर का जो क्षेत्र होता है जिसे एक्सोस्फीयर भी कहते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि दो जो क्षेत्र होते हैं जिसमें कि मीजोस्फीयर, थर्मोस्फीयर ये दोनों होते हैं, इनको सम्मिलित रूप से इनके कुछ-कुछ पार्ट मिलकर आयनोस्फीयर्स भी बनते हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि यहाँ पे आयंस की मात्रा ज़्यादा है तो ये आयनोस्फीयर भी कहे जाते हैं। ये जो एक्सोस्फीयर होता है ये पृथ्वी का उच्चतम क्षेत्र माना जाता है। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो उच्चतम क्षेत्र है पृथ्वी का, यहाँ ये कितने क्षेत्र तक फैला है, तो ये 500 किलोमीटर से लगभग 1600 किलोमीटर तक का जो क्षेत्र होता है वो पूरा एक्सोस्फीयर के अंतर्गत आता है।